हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में पफ स्लीव्स बनाने सीखेंगे बहुत ही सरल तरीके से और फुल वीडियो देखेंगे तो आप पूरा एंड तक वीडियो ज़रूर देखें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए देखिए हमने ये बॉर्डर है हमारे ब्लाउज़ का ही और ये अस्तर लिया है और ये मैन फैब्रिक है ब्लाउज़ का ही और ये हमारा ब्लाउज़ है, इसमें हम पफ स्लीव्स बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले देखिए अस्तर वाले फैब्रिक पर हमें कटिंग करनी है स्लीव्स की। तो आप जितनी स्लीव्स की लेंथ रखना चाहते हैं उतनी मेज़र कर लें पहले, यानी कि यहाँ पर मैं टोटल इसको देखिए फोर लेयर में जिस तरीके से हम स्लीव्स की कटिंग करते हैं उस तरीके से रख लेना है। और यहाँ पर वन इंच प्लस करके लेना है, यानी टोटल हमारी लेंथ है दस इंची और हमने ली है कितनी ग्यारह इंची, यानी ग्यारह इंच पर हम मार्किंग कर लेंगे। अब इसके बाद यहाँ से सीधी लाइनिंग कर लेनी है वन, और जिस तरीके से देखिए तीन इंच पर हम स्लिप्स डाउन कर लेते हैं उसके लिए मार्जिन कर लेनी है। और यहाँ पर जो हमारे आर्म होल्स होते हैं उसके लेंथ के अकॉर्डिंग हमें दो इंच प्लस करके लेना होता है। अब यहाँ से फ्रेंड्स स्लिप्स राउंड का हाफ इंच लेना है और डेढ़ से दो इंच ही ले जाना है मार्जिन के लिए। इसके बाद देखिए यहाँ से सीधी राउंड एक लाइनिंग कर लेनी है और इसके बाद देखिए जिस तरीके का स्लिप्स के लिए हम मार्किंग करते हैं उसके लिए मार्किंग कर लेंगे और कट कर देंगे स्लिप्स को। इसके बाद देखिए इस तरीके से कट करने के बाद हमारी स्लिप्स कट हो चुकी है। अब इसके बाद हमें न्यूज़पेपर यानी रद्द पेपर पर कट करनी होती है स्लिप्स की, यानी तीन इंच का फ्रेंड्स हम बॉर्डर लगाएंगे तो हम सेवन इंच की एक स्लिप्स और कप कट करेंगे, यानी सात इंची की। अब इसमें हमें स्लिप्स राउंड से देखिए यहाँ पर हमें पाँच इंची लेना है और उसके बाद दो इंची लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हमें उसी जिस तरीके से हमने फर्स्ट स्लिप्स की कट की थी उसी के अकॉर्डिंग भी इसको लेना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर भी हमें तीन इंच पर मार्जिन करना है डाउन करने के लिए स्लिप्स को, और इस तरीके से मार्जिन कर देंगे स्लिप्स के लिए। और हाफ इंच आगे वाली साइड से डाउन करना है स्लिप्स को। देखिए फ्रेंड्स इसको कट कर देंगे इस तरीके से। कट करने के बाद देखिए हमारे दोनों स्लिप्स के लिए जो स्लिप्स हैं वो कट कर रेडी हो गई हैं। अब इसके लिए ले गए मैन फैब्रिक। देखिए फ्रेंड्स मैन फैब्रिक हमें किस तरीके से लेना है, यानी इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा है। और देखिए स्लिप्स को हमें सिंगल रखना है इस तरीके से, यानी कि डबल रखना है फैब्रिक को और स्लिप्स को रखना है सिंगल, जो हमने न्यूज़पेपर पर कट की थी।
अब इसके बाद देखिए दोनों स्लिप्स के लिए बराबर बराबर ले लेना है और इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम स्टिचिंग करेंगे, यानी स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से हमें स्लिप्स को बनाना है। फ्रेंड्स अगर आपको थोड़ा बहुत फैब्रिक कम है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें दोनों साइड इस तरीके से कट कर लेना है न्यूज़पेपर वाले पर, और जो मेन फैब्रिक है उस पर भी हमें देखिए सेंटर वाले लुक में इस तरीके से कट कर लेना है। कट करने के बाद इसको देखिए इस तरीके से सीधा कर लेंगे फैब्रिक को। फैब्रिक को सीधा करने के बाद देखिए इसमें टू इंच पर मार्किंग करनी है, यानी दो इंची पर इस तरीके से डायरेक्ट मार्किंग कर लें और इसी तरीके से दो दो इंची पर सारे हिस्से में मार्जिन कर लेनी है फ्रेंड्स हमें। एंड लगभग हमें पाँच प्लेट्स डालनी है तो हम पाँच मार्जिन कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने कर लिया। अब दूसरी साइड भी सेम इसी तरीके से पाँच मार्जिन कर लेनी है, यानी देखिए दो दो इंच के गैप छोड़ते हुए इस तरीके से सारे हिस्से में मार्जिन कर लेना है। इस तरीके से मार्जिन करने के बाद मार्जिन कर लिए है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, इस तरीके से प्लेट्स को डालना है। तो फ्रेंड्स याद रखें इनकी प्लेट्स एकदम बराबर आना चाहिए। देखिए इस तरीके से बराबर रख लेंगे सेंटर वाले लुक में। और इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमें क्या करना है, दूसरी वाली वाली साइड जो हमने मार्जिन किया था उसकी साइड से भी इसी तरीके से प्लेट्स को लेते हुए देखिए इस तरीके से लेते जाना है, लेते जाएंगे और इसी तरीके से लगभग पांच प्लेट्स को हमें बनाकर रेडी कर लेना है और दोनों को अच्छी तरीके से सेंटर वाले हिस्से में अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या जो हमने प्लेट्स डाली हैं उनको बराबर लेना है सेंटर वाले हिस्से से। तो इस तरीके से पहले आप बराबर कर लें। देखिए पहले इस तरीके से इस तरीके से बराबर करने के बाद इसमें हमें पिनअप करना है। और आप पिन की सहायता से इस तरीके से पहले पिनअप कर लें। देखिए तो सारे हिस्से में इसी तरीके से पिनअप कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, वन साइड हमने पिनअप कर लिया है, दूसरी साइड भी सेम इसी तरीके से कर लेना है। अब इसके बाद जो हमने न्यूज़पेपर पर स्लिप्स कट की थी उसको लेना है और दोनों की देखिए सेंटर वाला हिस्सा बराबर करके मेजर कर लेना है और वन साइड एक पिनअप और कर लेना है। अब इसके बाद देखिए हमें जो बैक वाला हिस्सा है छोड़ के आगे वाली साइड से इस तरीके से देखिए, यानी आगे वाली साइड पहले हमें सिलाई को पेस्ट करना है। आगे वाली साइड सिलाई को पेस्ट करने के बाद देखिए इसका जो पीछे वाला हिस्सा है वहाँ पर लेना है और यहाँ पर भी इसी तरीके से देखिए हल्के हल्के से सिलाई को पेस्ट करते जाएंगे सारे हिस्से में। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब इसके बाद देखिए हमें जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर देना है। फ्रेंड्स याद रखें ये फैब्रिक वाला फैब्रिक हमें वन साइड से आधा इंच यानी एक से आधा इंच हमें एक्स्ट्रा लेना होता है। अब न्यूज़पेपर को हटा देना है। हटा देने के बाद इस पर देखिए हमने अच्छी तरीके से प्रेस कर लिया है। अब हमें बॉर्डर लेना है स्लिप्स का। बॉर्डर को देखिए इस तरीके से रखेंगे, आधा इंच जगह छोड़ते हुए, आधा इंच जगह छोड़ते हुए देखिए इस तरीके से हम बॉर्डर को अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें जो अस्तर वाली स्लिप्स कट की थी उसको लेना है और उसको लेने के बाद देखिए आधा इंच इस तरीके से दबाते हुए सीधी के साइड रखना है। इससे हमारा जो फैब्रिक है अंदर वाला अस्तर वाला वो अंदर की साइड ही आएगा। यानी अगर आपका इस तरीके का बॉर्डर है तो आप इसी तरीके से अटैच करें अस्तर को। देखिए इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड कर देना है और बैक वाले हिस्से में वन साइड सिलाई को पेस्ट कर लेना है। अब देखिए हमें इस तरीके से स्लिप्स को अटैच करना होता है। फ्रेंड्स दूसरी स्लिप्स को भी आप इसी तरीके से रेडी कर लें। सेंटर वाले इसमें लुक में रखना है, यानी जो सेंटर हिस्सा होता है दोनों का, और यहाँ पर हमें मुड्डे वाला स्लिप्स का हिस्सा रखना है और इसी तरीके से अटैच कर देना है। अब स्लिप्स को पलटेंगे और यहाँ पर देखिए दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से अटैच कर लेना है। दूसरी साइड भी सेम इसी तरीके से फ्रेंड्स अटैच कर लिया है। अब इसमें अपने ब्लाउज़ के फिटिंग के अकॉर्डिंग हम इसमें फिटिंग को डालेंगे। तो आगे वाली साइड से स्लिप्स राउंड का हाफ इंच लेते हुए और इस तरीके से सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, दूसरी स्लिप्स को भी आप इसी तरीके से अटैच कर लें। अब इसके बाद देखिए हम इसको सीधा करेंगे तो देखिए फाइनल लुक हमारे स्लिप्स का कितना बढ़िया आया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप ज़रूर बनाएं डिज़ाइन को, सूट में या फिर ब्लाउज़ में किसी में भी बना सकते हो। और देखिए इस तरीके से हमने दोनों स्लिप्स को अटैच कर लिया है और रेडी कर लिया है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you.